नमस्कार दोस्तों माई ट्रिक्स वीडियो में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और मेरा नाम है राम बाबू कुमार। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ट्रिक लेके आए हैं जिसका यूज करके आप अपने गुम हुए फ़ोन को आसानी से पता लगा सकते हैं। आप उस चोर का चेहरा, उसका वीडियो, उसका सिम नंबर, उसका लोकेशन, ये सब आप आसानी से देख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, आप उस खोए हुए फ़ोन को घर बैठे अपने इशारे पर चला सकते हैं। आप उस मोबाइल को घर बैठे लॉक कर सकते हैं, अपना कॉन्टैक्ट मंगा सकते हैं, उस मोबाइल का पूरा डाटा डिलीट कर सकते हैं, उस चोर का सेल्फी ले सकते हैं, उस चोर का पूरा वीडियो उतार सकते हैं, उस चोर के जगह का लोकेशन मंगा सकते हैं और ये सब आप आसानी से फ्री में कर सकते हैं। तो ये सब कैसे होगा जानने के लिए आप इस पूरे वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। दोस्तों, इससे पहले मैंने जितना भी इस तरह का ऐप प्ले स्टोर पे देखा, सभी ऐप में स्पेशल ऑफर पाने के लिए पैसा देना पड़ता था, लेकिन आज आपके सामने मैं फ्री वाला ऐप लेकर आया हूँ जिसमें सभी स्पेशल ऑफर फ्री में दिया जा रहा है। तो चलिए उस ऐप को ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये सब करने के लिए आपको क्या करना होगा। दोस्तों, जब फर्स्ट टाइम आप इस ऐप को ओपन कीजिएगा तो इस तरह का आपको वेलकम पेज मिलेगा। देख सकते हैं welcome to anti theft security. तो आपको क्या करना है, दाएं से बाएं की तरफ स्लाइड करना है। इस तरह से आपको स्लाइड करना है। स्लाइड करते करते आप यहाँ तक पहुँच जाइएगा। तो यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी देकर इसको इनेबल करना होगा। चलिए यहाँ पे हम अपने ईमेल आईडी से इसको जोड़ देते हैं। जोड़ने से पहले आपको अपना डाटा चालू करके रखना होगा। चलिए यहाँ पे हम डाटा चालू कर देते हैं। तो यहाँ पे हम अपना डाटा चालू कर दिए। अब चलिए इसको इनेबल करते हैं। इनेबल करने के बाद आपको ओके पे टच करना होगा और आपका ईमेल आईडी यहाँ पे आ जाएगा और आप उसे जोड़ सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ईमेल आईडी आ गया है और इस पर टिक लगाकर आपको यहाँ से ओके कर देना होगा। जब आप ओके कीजिएगा तो आपका ईमेल आईडी इस ऐप से जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ईमेल सक्सेस हो गया, जुड़ गया और यहाँ पे सही का टिक लग गया। अब चलिए फिर से हम स्लाइड करते हैं। फिर से स्लाइड करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक कोड देना होगा। जो आप कोड दीजिएगा वो कोड को आपको याद करके रखना होगा। तो आप कोई भी सिंपल सा कोड दे सकते हैं जो आपको हमेशा याद रहे। तो आपको यहाँ पे वो कोड इसलिए देना होगा क्योंकि जब ये मोबाइल खोएगा तो चोर इसको ऑफ करना चाहेगा। लेकिन दोस्तों जब चोर इसको ऑफ करना चाहेगा तो ये ऑफ नहीं होगा, वहाँ पे ये कोड मांगेगा। तो यहाँ पे ये कोड सिर्फ आप ही जानिएगा, आप इस कोड को दीजिएगा तभी ये मोबाइल ऑफ होगा। लेकिन उस चोर को पता नहीं होने के कारण वो मोबाइल को ऑफ नहीं कर पाएगा और आप आसानी से उस मोबाइल का पता लगा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम एक सिंपल सा कोड दे देते हैं डबल वन डबल फोर और यहाँ से डन कर देते हैं और यहाँ से गो करते हैं। तो यहाँ पे हम अपना कोड दे दिए, देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन ऊपर मिलता है, चार्जर का और डीएक्टिवेट एक्टिवेट का। तो आपको चार्जर का ऑप्शन पर टच करना है। चार्जर का ऑप्शन पर टच करने से ये होगा कि अगर आपका फ़ोन चार्जर में लगा हुआ है और चार्जर का लाइन जैसे ही डिस्कनेक्ट होता है तो यहाँ पे इस मोबाइल से सायरन आना स्टार्ट हो जाएगा, जिससे आप समझ सकते हैं कि लाइन कट चुका है और आपको ये चार्जर से फ़ोन निकाल लेना चाहिए। तो यहाँ पे ये भी सुविधा दिया जा रहा है। चलिए इसको इनेबल कर देते हैं।
तो यहाँ पे मेरा ये चार्जर वाला सुविधा इनेबल हो गया। अब चलिए बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डीएक्टिवेट और एक्टिवेट का ऑप्शन है, तो इस पर आपको टच करना होगा और इसे जीपीएस को और यहाँ पे एडमिन को आपको ऑन कर लेना है। चलिए यहाँ पे हम जीपीएस ऑन कर दिए और यहाँ पे एडमिन को भी ऑन कर देते हैं। ये देखिए कंटिन्यू, और यहाँ पे आपको एक्टिवेट कर लेना होगा। अब चलिए दोस्तों हम बैक आते हैं। तो यहाँ पे एक्टिवेट करने से ये फायदा है कि आप अपने मोबाइल को किसी दूसरे मोबाइल से मैसेज भेजकर आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एसएमएस मोड है, तो आप एसएमएस मोड में यहाँ पे देख सकते हैं छह ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है और स्लाइड करके छह ऑप्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर से स्लाइड करके तीन ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम बारी बारी से सारे ऑप्शन के बारे में आपको बताते हैं। पहला ऑप्शन है रिंग का। अगर आपका मोबाइल खो जाता है और आप इस मोबाइल को रिंग देकर आप देखना चाहते हैं कि आपका मोबाइल कहीं आस ही पास है, तो आप रिंग देकर खोजना चाहते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं कोड में रिंग लिखकर आपको किसी दूसरे मोबाइल से इस पे मैसेज भेजना होगा। इसमें जो भी सिम लगा होगा उसी सिम पर आपको ये मैसेज भेजना होगा रिंग लिखकर। देख सकते हैं यहाँ पे कोड लिखा हुआ है। जैसे ही आप मैसेज भेजिएगा तो ये मोबाइल रिंग करना स्टार्ट कर देगा। चलिए टेस्ट के लिए हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे अभी माइक लगा हुआ है, जिस कारण से हम आपको इसका सायरन नहीं सुना सकते। चलिए हम बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन है जीपीएस का। आप जीपीएस पे जैसे ही टच कीजिएगा तो यहाँ पे आपको जीपीएस ऑन मिलेगा और यहाँ पे this future required GPS location to be enable, आपको यहाँ पे जीपीएस का ऑप्शन भी इनेबल मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आपका मोबाइल कहीं खो जाता है तो आप किसी दूसरे मोबाइल से जैसे ही जीपीएस लिखकर इस मोबाइल पे मैसेज कीजिएगा तो आपको इस मोबाइल का लोकेशन उस मोबाइल पे चला जाएगा। चलिए यहाँ पे हम टेस्ट करके दिखाते हैं। ये देखिए, और यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर डालना होगा। जिस फ़ोन पे आप इसका जीपीएस मंगाना चाहते हैं तो आपको एक बार इसमें अपना फ़ोन नंबर डाल लेना है और ओके कर देना है। तो यहाँ पे आप एक बार इसमें डालकर टेस्ट कर ले, उसके बाद आपको बार-बार उसी सिम पर ये लोकेशन भेजेगा। चलिए अब हम बैक आते हैं। तो ये जीपीएस का ऑप्शन हो गया। तीसरा है लाइट का ऑप्शन। अगर आप लाइट इस मोबाइल का जलाना चाहते हैं, रात में आपका मोबाइल कहीं पे रखा जाता है और आपको पता नहीं कि आपका मोबाइल कहाँ पे है, तो आप इस मोबाइल का लाइट भी जला सकते हैं। लाइट जलाने के लिए आपको किसी दूसरे मोबाइल से लाइट लिखकर इस मोबाइल पे मैसेज करना होगा। उसके बाद दोस्तों ठीक इसी तरह का बहुत सारा ऑप्शन है जो आप खुद से कर...
आप इसके पूरे को मंगाना चाहते हैं कमांड लिखकर आपको मैसेज भेज जान पाइएगा। चलिए टेस्ट करके दिखाते हैं। जो मोबाइल नंबर पे आप कमांड मंगाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे डालकर ओके कर देना है।
उसके बाद दोस्तों चलिए हम अगला ऑप्शन के बारे में बताते हैं। यहाँ पे कॉन्टैक्ट है। अगर आपका मोबाइल कहीं खो जाता है और आप इस मोबाइल के पूरे कॉन्टैक्ट को अपने उस ईमेल आईडी पे मंगाना चाहते हैं जो ईमेल आईडी से आप इसमें वेरीफाई किए हैं, तो आप वो भी मंगा सकते हैं। यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट लिखकर एसएमएस भेजना होगा, फिर आपको उसी ईमेल आईडी पे ये सारा कॉन्टैक्ट जाएगा जो ईमेल आईडी आप यहाँ पे वेरीफाई किए हैं।
जब आपका मोबाइल खो जाता है तो आप किसी दूसरे मोबाइल में ये ईमेल आईडी डाल सकते हैं और इस मोबाइल का सारा कॉन्टैक्ट मंगा सकते हैं। चलिए हम बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों, अगर आप उस चोर का सेल्फी लेना चाहते हैं जो आपका मोबाइल चुरा लिया है तो यहाँ पे आपको सेल्फी भी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको किसी दूसरे मोबाइल से सिंपली सेल्फी लिखकर इस पर सेंड करना होगा। तो ये सारा ऑप्शन है। ठीक इसी तरह का अगला ऑप्शन भी है। अगर आप इस मोबाइल को लॉक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे लॉक लिखकर भेजना होगा और ये मोबाइल लॉक हो जाएगा। अगर लॉक नहीं रहेगा तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक वाइप डाटा का ऑप्शन है। अगर आप इस मोबाइल के सारे डाटा को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे मैसेज लिखकर भेजना होगा वाइप डाटा, और यहाँ पे आप अपने मोबाइल के सारे डाटा को डिलीट कर सकते हैं। तो ये सारा ऑप्शन इस ऐप में फ्री में दिया जा रहा है जो आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों चलिए हम आपको अपना ईमेल आईडी पर चलकर दिखाते हैं ये मैसेज कैसे भेजता है। मान लीजिए आपका ये मोबाइल कहीं खो गया तो आप ये ईमेल आईडी किसी दूसरे मोबाइल में जैसे ही डालते हैं और किसी दूसरे सिम से जैसे ही इस पे मैसेज भेजते हैं तो ये सारा ऑप्शन आप उस मोबाइल से कर सकते हैं। दोस्तों आजकल तो आप जानते ही है कि नॉन रिमूवेबल बैटरी वाला मोबाइल आता है तो चोर बैटरी तो निकाल नहीं सकता है और ये मोबाइल को ऑफ भी नहीं कर सकता है। तो इस तरह से आप अपने खोए हुए फ़ोन को वापस ला सकते हैं और उस चोर का पता लगा सकते हैं और उसका एग्जैक्ट लोकेशन का पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस ऐप को डाउनलोड कहाँ से करना है और इस ऐप का नाम क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं। दोस्तों इस ऐप का नाम है एंटी थीफ सिक्योरिटी। आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इसको प्ले स्टोर पे नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो इसका लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आज के इस वीडियो में आपने सीखा कि हम खोए हुए फ़ोन को कैसे पता लगाएंगे, साथ ही साथ कोई चोर अगर मेरा मोबाइल चुरा लेता है तो उसका हम चेहरा कैसे देखेंगे, उसका वीडियो कैसे उतारेंगे। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के नए ट्रिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।